तो जैसे कि आप थंबनेल पर देखकर आए हैं, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bank note press junior technician की जो पोस्ट पर वैकेंसी आई है। अगर आपने भी उस पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई कर दिया है तो क्या आप उसके फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं अगर आपसे उसमें कुछ ना कुछ मिस्टेक हो गई है तो? वैसे तो करेक्शन करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है अगर मिस्टेक नहीं हुई है, लेकिन हाँ अगर आपसे कुछ मिस्टेक हो गई है तो क्या उसमें करेक्शन का ऑप्शन अवेलेबल है या नहीं है? अगर उसमें करेक्शन का अवेलेबल है तो कैसे आप उसमें करेक्शन कर सकते हैं? तो सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि आपने इसमें कर दिया है रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन में कुछ नहीं भरना पड़ता है, आपको सिर्फ अपना नाम भरना पड़ता है, मोबाइल नंबर भरना पड़ता है और ईमेल आईडी भरनी पड़ती है। इसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है। आप सबसे पहले स्क्रीन पर लिख कर आ जाता है रजिस्ट्रेशन नंबर और उसका पासवर्ड। तो अगर आपने सिर्फ नाम भरने में या फिर मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी भरने में मिस्टेक कर दी है तो भैया आप सिंपली एक नया रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं अगर आपने फॉर्म को सबमिट नहीं किया है तो। हाँ, अगर पहला स्टेप आपका सही है उसके बाद आपको अपलोड करनी पड़ती है अपनी फोटो, उसके बाद अपलोड करने पड़ते हैं साइन, फिर अगले स्टेप पर आगे की डिटेल्स भरी जाती हैं, उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन वगैरह भर के फिर आपको फीस कटवानी पड़ती है और उसके बाद डिक्लेरेशन और थंब इंप्रेशन अपलोड करके फॉर्म सबमिट हो जाता है। अगर आपने फॉर्म सबमिट नहीं किया है अभी तक और ये सभी डिटेल को भर दिया है तो भी आप सिंपली एक नया रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं नए मोबाइल नंबर से, नई ईमेल आईडी से। भले ही आपने पूरा फॉर्म फिल कर दिया है लेकिन अभी तक आपने फॉर्म सबमिट नहीं किया है। जब आपने प्रीव्यू करके देखा तो आपको पता चला ऐसी ऐसी आपसे मिस्टेक हो गई है और आपने तुरंत वहां पर रोक दिया फॉर्म। तो आप सिंपली एक नया रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं नई मोबाइल नंबर से, नई ईमेल आईडी से, और नए फॉर्म को दोबारा से फिल करके उसकी फीस कटवा के उस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। लेकिन हाँ, अब बचता है आखिरी स्टेप। अगर आपने फॉर्म को सबमिट कर दिया है तो क्या इसमें करेक्शन का ऑप्शन अवेलेबल है या नहीं है? क्योंकि बाद में कई लोग मुझसे कमेंट करके पूछते हैं कि भैया ऐसी ऐसी मुझसे मिस्टेक हो गई है और मेरा फॉर्म सबमिट भी हो गया है, तो क्या मैं इसमें अब करेक्शन कर सकता हूँ या नहीं कर सकता? तो इसके लिए हम चलते हैं, थोड़ा देख लेते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को। इसमें कुछ एडिट के रिलेटेड या फिर करेक्शन से रिलेटेड जानकारी दे रखी है, उसको भी आपको बता देते हैं। तो जैसे कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, यहाँ पर मैंने Bank Note Press का ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ओपन कर लिया है। अब इस नोटिफिकेशन में मुझे ऐसी कोई भी जानकारी नहीं देखी जो करेक्शन से रिलेटेड है। अब आप ये सोच रहे हो कि अभी अभी मैंने आपसे बोला था कि करेक्शन से रिलेटेड आपको जानकारी दिखा देता हूँ, तो अब कई लोग ये बोलेंगे नोटिफिकेशन में तो ऐसा दे नहीं रखा, तो आप कहाँ से दिखाने वाले हो? तो मैं आपको डायरेक्ट इसके जो फॉर्म फिल होंगे उस वेबसाइट पर ले चलता हूँ। जैसे ये वाली वेबसाइट है, यहाँ से इसके फॉर्म फिल किए जाएंगे। यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिख जाएगा, नीचे लॉगिन करने के लिए ऑप्शन दिख जाएगा। जब आप इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चन वाला एक ऑप्शन नजर आएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो आपके सामने एक नई पीडीएफ ओपन हो जाएगी। इसमें आ जाते हैं हम लास्ट वाले क्वेश्चन पर। ये टेन नंबर पर जो क्वेश्चन दे रखा है इसको पढ़ लेते हैं। I want to change correct the details I enter in the application. यही तो है आपके मन का क्वेश्चन जो आपके मन में चल रहा था, क्या इसमें मैं कोई भी चेंज कर सकता हूं या फिर मुझसे कोई मिस्टेक हो गई है उसमें कुछ करेक्शन कर सकता हूं या नहीं कर सकता हूं।
दोस्तों, पहले तो क्या रहता था, पहले एक ऑप्शन अवेलेबल था कि अगर आपसे कुछ मिस्टेक हो जाती थी तो आप एक नया रजिस्ट्रेशन कर सकते थे नए मोबाइल नंबर से, नई ईमेल आईडी से, और आपका जो लास्ट वाला फॉर्म रहता था वही मान्य किया जाता था और बचे हुए जो पहले वाले, चाहे आपने तीन चार फॉर्म भर दिए हो, वो मान्य नहीं किए जाते थे। लेकिन ये चीज़ अब इन्होंने हटा दी है या फिर क्या किया है उसका कुछ मुझे खास अंदाज़ा नहीं है, क्योंकि नोटिफिकेशन में ये चीज़ नहीं दे रखी है। पिछले मैं दो तीन नोटिफिकेशन दे चुका हूँ, Bank Note Press के नहीं, आईपीएस करवाती है एग्जाम, तो उनके आईपीएस के काफ़ी सारे मैं नोटिफिकेशन देख चुका हूँ पिछले दो या तीन बार के, उनमें ये चीज़ आ नहीं रही है कि लास्ट वाला जो आरआईडी नंबर जनरेट होता है वो आपका मान्य किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। तो मैं उससे रिलेटेड कोई जानकारी नहीं दे सकता यहाँ पर कि अगर आप दोबारा से फॉर्म को फिल कर देते हैं तो वो मान्य किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। यहाँ पर जो लिखा हुआ है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। Prior to submission of the online application, यानी कि जो आपने, यानी कि फॉर्म सबमिशन से पहले जो आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रहे हैं उसके सबमिट करने से पहले please choose edit option to correct the details, यानी कि एडिट ऑप्शन सेलेक्ट करिए अगर आपको कोई भी डिटेल्स को एडिट करना है। Please remember a take fresh print out modifying any detail, आपको ये याद रखना है कि आप एक नई प्रिंट आउट निकाल लें अगर आप कोई भी एडिट करते हैं डिटेल में। Candidate should note that the data enter can not be modify after complete registration. Candidate को ये याद रखना है कि एक बार उन्होंने जो डाटा एंटर कर दिया है और उसको फॉर्म को रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर दिया है और सबमिट कर दिया है एप्लीकेशन को, तो उसके बाद उसमें कोई भी मॉडिफिकेशन अवेलेबल नहीं हो सकता है। तो इन्होंने यहाँ पर साफ साफ दे दिया है कि आप कोई भी मॉडिफिकेशन और एडिट वगैरह नहीं कर सकते हैं फॉर्म में अगर एक बार फॉर्म सबमिट हो गया है। तो अब आप क्या कर सकते हैं, तो देखिए दोस्तों, पहले तो यहाँ पर दे के रखते थे कि भैया आप ऐसे ऐसे दोबारा से फॉर्म को फिल कर सकते हैं, अगर आपको ऐसा लगता है कोई आपसे बड़ी मिस्टेक हो गई है तो आप दोबारा से नए फॉर्म को फिल कर सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया। लेकिन अब उन्होंने ये वाला ऑप्शन हटा दिया है, क्या किया है वो मुझे समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि नोटिफिकेशन में, क्योंकि जो एक्स्ट्रा नोट्स और पीडीएफ वगैरह यहाँ पर देके रखते थे उनमें कहीं भी ऐसी जानकारी नहीं दे रखी है। लेकिन अभी मैं यहाँ सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा कि अगर आपसे कुछ बहुत बड़ी ज़्यादा मिस्टेक हो गई है तो आप एक नए फॉर्म को भर सकते हैं। अगर आपसे नाम वगैरह में मिस्टेक हो गई है तो आप नए फॉर्म को भर सकते हैं। नाम पिताजी के नाम या फिर माताजी के नाम में मिस्टेक हो गई है तो भी आप नए फॉर्म को भर सकते हैं, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है और आपको आगे चल के कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन हाँ, अगर आपसे सिर्फ एजुकेशन डिटेल्स वगैरह भरने में मिस्टेक हुई है और आपने मतलब एड्रेस वगैरह फिल किया उसमें कुछ मिस्टेक हो गई है तो आपको यहाँ पर फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं है और भरने की कोशिश भी ना करें, हो सकता है आगे चल के आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाए। अगर कुछ करेक्शन से रिलेटेड जानकारी आएगी तो मैं ज़रूर उस पर एक वीडियो बना दूंगा ताकि आप लोगों को करेक्शन से रिलेटेड और अच्छे से जानकारी मिल पाए। लेकिन जितनी भी जानकारी अभी मेरे पास अवेलेबल थी उसको मैंने कोशिश किया इस वीडियो में बताने की। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो मेरा मोटिवेशन और अपना प्यार बनाने के लिए वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसी ही मेरी आगे आने वाली वीडियोस को देखने के लिए।